बिल्कुल desi स्टाइल pasta बनाने के लिए यहाँ पे मैंने तीन से चार टमाटर बारीक काट लिया, तीन से चार हरी मिर्ची, दो टेबलस्पून मैंने लहसुन बारीक कटे हुए, शिमला मिर्च, थोड़ी सी चिकन और ऑर्गेनो ले लिया। और यहाँ पे मैं ये पास्ते का इस्तेमाल करूँगी। ये almost three to four hundred grams pasta मैंने यूज़ किया। सबसे पहले पानी मैंने बॉईल करने रख लिया। जैसे पानी बॉईल होने लगे उसमें मैंने पास्ता ऐड कर लिया है। पास्ता को जब तक पकाएं जब तक ये बिल पूरी तरीके से गल ना जाए और ओवर कुक भी ना कीजिए, तो मीडियम ही रखिए। जिस जब ये गल जाए इस तरीके से तब आप उसे छान लीजिए। छानने के बाद इसे साइड में रख लीजिए। थोड़ा सा ऑयल लगा के अगर आप साइड में रखेंगे तो पास्ता है जो बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। उसके बाद एक कढ़ाई ले लिया है मैंने और यहाँ पे मैंने फोर टेबल स्पून यहाँ पे ऑयल ले लिया है। बड़े चम्मच से ले रही है तो दो टेबल स्पून ही ले रही है, वरना अगर आप छोटे चम्मच से ले रहे हैं तो फोर टेबल स्पून लीजिए। उसके बाद सबसे पहले आपको है लहसुन डाल देना है बारीक कटे हुए। लहसुन को बस जब ऑयल में रिलीज़ हो जाए उसकी खुशबू तब तक के लिए पूरा ब्राउन नहीं करना। उसके बाद ही आप चिकन डाल लें। चिकन को अच्छे से कुकड होने दें जब तक ये अच्छे से अंदर से कुक ना हो जाए और उसी के साथ ही आपको हरी मिर्च भी डाल देनी है। जब चिकन जो है पूरी तरीके से गल जाए तब इसमें आप नमक ऐड कर लीजिए। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद इसे अच्छे से आप पकाइए। उसके बाद आपको बाकी चीज़ें डाल देनी, जैसे शिमला मिर्च और टमाटर आप डाल दें। इसमें आप सॉसेस भी डाल सकते हो, जो चाइनीज़ सॉसेस होती है वो भी, बट मुझे ऐसी प्लेन ही पसंद है और इसमें भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो इस तरीके से मैं कुक कर लूँगी। घर के सामानों से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आपका पास्ता बन के रेडी हो जाता है। जब मसाला अच्छे से पक जाए उसमें मैंने पास्ता ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से मैं कुक कर लूँगी। और एंड में जो है हम ऑर्गेनो ऐड कर लेंगे। ये जो डोमिनोज़ का ऑर्गेनो होता है, मैंने वही ऑर्गेनो का इस्तेमाल किया है। और अब मैं उसे ऐड करने के बाद इसे मैं सर्व कर लूँगी। आप चाहे तो थोड़ा काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा तीखा पसंद है। सो यहाँ पे हमारा पास्ता है जो बिल्कुल तैयार रेडी है। सो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें, नीचे कमेंट करें, मुझे सजेस्ट करें मैं आपके लिए किस तरह की वीडियोस बनाऊँ। So guys, thank you so much for watching. Bye bye till the next time.